जो क्रिएट किए, यहाँ पर हम Variable Declaration देखते हैं। हमने लिखा a equal to five, b equals to three। एक तरीका आपको Variable Declaration का ये है, इससे क्या होगा, a वैल्यू किसको असाइन हो जाएगी, फाइव, फाइव वैल्यू किसको असाइन हो जाएगी, a को असाइन हो जाएगी, और थ्री वैल्यू किसको असाइन हो जाएगी, b को असाइन हो जाएगी। दूसरा तरीका है आपके पास a comma b equals to five comma three. तो आप ऐसे भी असाइन कर सकते हैं मल्टीपल वैल्यूज़ को। मल्टीपल वैल्यूज़ में अब हमारे पास यहाँ पे ए को क्या असाइन होगी, फाइव हो जाएगी, और बी को क्या असाइन हो जाएगी, थ्री वैल्यू असाइन हो जाएगी। जब आपके पास सेम वैल्यू आपको मल्टीपल वेरिएबल्स को करनी है असाइन, तो आप कैसे कर सकते हैं, a equal to b equals to c equals to, हमने यहाँ पे वैल्यू दे दी सेवन। तो यहाँ पर जो वैल्यू है, ए को भी सेवन वैल्यू है, बी को भी सेवन वैल्यू है एंड सी को भी सेवन वैल्यू असाइन हो जाएगी। अब हम जब यहाँ पर नेक्स्ट जो सेल है उसमें हम बताएंगे कि जब हम वैल्यूज़ को प्रिंट करवाते हैं तो हमारे पास लास्ट वैल्यू कौन सी होगी। अब अगर मैं इस स्टेटमेंट के बाद मैं यहाँ पर प्रिंट स्टेटमेंट लिख दूँ, print a comma b comma c, तो यहाँ पर ए बी सी की जो वैल्यू प्रिंट होगी वो कितनी प्रिंट होगी, सेवन प्रिंट होगी। ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमने ऊपर वैल्यूज तो और भी दे रखी थी, तो सेवन ही क्यों प्रिंट हुई। सेवन प्रिंट होने का रीज़न है कि जो लास्ट वैल्यू हम असाइन करते हैं A B C, A B and C तीनों के तीनों सेवन वैल्यू को ही पॉइंट कर रहे होते हैं। आप यहाँ पे स्ट्रिंग वैल्यू भी दे सकते हैं, कोई और वैल्यू भी दे सकते हैं, तो इन वैल्यूज़ को आप दे सकते हैं किसी को भी। अब हमें कैसे पता लगेगा कि ये जो सेवन वैल्यू है वो अलग-अलग लोकेशन पे स्टोर है, ये मेमोरी में कैसे स्टोर हुआ? तो हम यहाँ पर इसको चेक करने के लिए लिखेंगे प्रिंट आईडी ऑफ ए। हमने यहाँ पे ए की आईडी देखी, ए की आईडी कितनी है, ये रही है हमारे पास। ऐसे ही हम बी की आईडी देख सकते हैं, प्रिंट आईडी बी। तो यहाँ पर जब बी की आईडी देखेंगे तो आप देखिए यहाँ पर बी की आईडी भी क्या है, सेम दिखाई दे रही है। ऐसे ही हम सी की आईडी देखेंगे, प्रिंट आईडी ऑफ सी, यहाँ पे हमने जब सी की आईडी देखी तो ये भी सेम है। आईडी का मतलब है जो मेमोरी में एड्रेस है, किस एड्रेस पर जाकर ये वैल्यू स्टोर हो रही है। अब जब आप यहाँ पर किसी और वैल्यू की वैल्यू का एड्रेस देखेंगे, जैसे हम यहाँ पर देखें, हमने नेक्स्ट स्टेटमेंट में हम दे रहे हैं ए की वैल्यू दे रहे हैं टेन, बी की दे रहे हैं फाइव, दोनों अलग अलग वैल्यूज हैं। ऊपर हमने देखा कि सिमिलर वैल्यू है तो सेम एड्रेस रहेगा, तीनों उसी को पॉइंट कर रहे होंगे। अब हम यहाँ पर दोनों अलग अलग वैल्यूज को देकर यहाँ पर आईडी प्रिंट करवाते हैं ए और बी की, तो यहाँ पर भी हम देखेंगे क्या होगा, वैल्यूज अलग हैं तो आईडी भी अलग होंगी।
ए की आईडी अलग है, बी की आईडी अलग है, तो दोनों की आईडी क्या है, अलग है। दैट मीन्स जब डिफरेंट वैल्यूज हैं तो चाहे वो एक एलिमेंट को आप एक्सेस करवा रहे हो या दूसरे एलिमेंट को एक्सेस करवा रहे हो, तो क्या होगा, वैल्यू अलग अलग जगह पे स्टोर होगी। लेकिन जब वैल्यू हमारी सेम है तो सेम एड्रेस पर स्टोर होगी।